ये शो मती मही आके नंद लाला ये क्या हो रहा है? अभी ऐसा लगा जैसे किसी ने टोकरी उठाने में मेरी मदद की हो आज बहुत भ्रह्म हो रहा है लगता है नारायन के पाथ जाने का तेरा समय आ गया है बुड़िया झाल झाल यह मुझे सो क्या करवादी है मुझे यह सब नहीं करना मुझे नहीं रहना यहा हम हम मुझे जाने तो मुझे चमा कर तो मुझे चमा कर तो मुझे जाने तो मुझे जाने तो कहा आ गया मैं मुझे जाने तो मुझे चमा कर तो मैंने क्या कर दिया प्राप्ति ये क्या किया तुमने उन्हें माहराज पन से भेट करने थी मैंने करवा दी मैं तो कभी कलपना भी नहीं कर सकती थी कि तुम पर ये सब अकेले कैसे किया तुमने फिर कभी कभी संदे हमत करना मुझे मुझे जाने तू मुझे ते जाने तू पर इसकी दर्शा तो देखो ये तो तर्शो बतर ठीक हो जाएगा ये ओहो नन्ना सा काना मुझे की सायता कर रो है हाँ बाबा क्यूंकि मैं अच्छा बालक हो ना मैं जल लेक्या आती हूँ हाँ देखके आजा लल्ला थेरो मैं याँ थेरो मैं याँ किसीने मुझे पुकारो है क्या थेरो मैं याँ मैया ये मुझे ले जाने दूना मुझे बाबा की सायता करनी है पर लल्ला जशोदा जी ले जाने दो इसे अब जिब बड़ा हो गयो है ध्यान से ले चाहिए मैं एक चकर और लगा लेती हूँ इतना भूजा सर पर ढूने से वापस जाने से तो अच्छा है नारायन चाहेंगे तो कोई गरात मिली जाएगा अरे बाद बड़ा अच्छा बालक है तो तो अच्छा बालक बड़ने में तो बहुती आननदार हो है आए आए तो कहिए क्या बात है… और यही गोखिल भाद घयो के लिए और उसे मत्रोड़ा की राजमहल के करमचारी को बेचते हैं पर बीते कछु दिन से वह हमसे चारव भी ले लेते हैं और बदली में हमें कुछो भी नहीं देती हमें डार्ट फटकार के भगा देते हैं अब हम जे चारा वहां नहीं ले जाना चाहते नंदराज कितना चारा लाए हो सकट भर के हैं नंदराज आप ले लोगे तो हम इती दूर मत्रूरा ना जाना पड़ेगो कितने चारे के बदले एक बोरी चावल परियाप्त होंगे आप सबको ये तो बहुत अधिक है नंदराज हमारे लिए तो चावल की आधी बोरी ही परियाप्त है बंसी एक बोरी चावल लाकर इने दे दो और ये चारा कौसाला में रखवात जी नंदराज का कि अधिक हवाई साहिता करने के लिए बहुत भुथ धन्यवाद नंदराज जी आप धन्यähän अगलाजी अध्य की नंदराजी चे podiaको कि कि ए जशिवा कालग हो बापा अरे मेरे काना आजा काना मैं गोकुल को राजा हूँ न इसलिए अपनी प्रजा की सहायता करना मेरो कर्तव्य है इसी तरह तू भी गोकुल को राजकुमार है इसनाते एक बात तू गांट बान ले कि कोई भी कभी भी तेरे द्वारे से निरास न लोटे तब ही तू अच्छे मालक के साथ साथ अच्छा राजकुमार कहलाएगो समझ गयो? मैं समझ गो बाबा चल अब मैं उतनन भहिया को बता कर आतो हूँ कि इन लोगों को चारा बेचने के लिए कहीं और जाने के आव सकता ना है तू घर सबाल जो मैं सोच रही हूँ क्या आप भी वही सोच रही है ब्रभू? जेशोदा भाबी जाने किदर तो देखो कित्ता चारा लायो कित्ते चारे के बत्रे एद बूरी चावल प्राप्त है फल ले लो फाल मीठे मीठे फाल सुगंदी इत्ती बढ़िया है तो फल कित्ते मिठ्थे होएंगे लल्ला, फल चाहिए? कहाँ चली जेशोदा जी? देखने तो दो काना क्या करतो है? तरिक ठेरो तो सहीं अरे पर क्यों? आपको अपने अच्छे बालक पर विश्वास ना है? विश्वास क्यों ना है? अबस्य है? इत्ते वर्सों तक घर में बंद अवस्य रखो है मैंने पर सिखाओ भी है सब समभाल सकतो है मेरा कान समभाल लेओ लल्ला अपने मैया की लाज रखियो अपने मैं नहीं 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 मैं किसी से नहीं मिलूंगा मैं फिर से यह सब नहीं करने बाला मैं पहले बतारहो आप लोगों को देखो मुझे जमा करतो मुझे यह सब नहीं होगा मैं किसी से नहीं मिलने वाला कि यह सब यह भार क्यों कर रहा है शान तो जब अन्यता हमारी योजना असफल हो जाएगी पता लग जाने दो सब को पता लग जाने दो मुझे यह सब नहीं होगा मुझे अच्छा मा कर दो क्या पता चल जाने दो महराज कंस कौन है वहाँ आपने बाणासुर को नहीं पहचाना महराज और आप दोनों ने अपने स्वामी के परामित्र और सबसे विश्वसनिय सात्वी को नहीं पहचाना नारायन का बहुत बहुत धन्यवाद रात भर प्रयास करता रहा पर तुम्हारी मूर्चा टूटी नहीं रही थी कहीं कंस के हाथ में वो तलवार देख कर दो नहीं उस राक्षिसी तलवार पर रख देख कर मेरा रिदे का पवश्गया था पर मेरी मूर्चा का कारण वो तलवार नहीं थी स्वामी तो फिर अवश्य है कुछ तो समस्या है यहाँ मित्रवानसुर पड़े दिनों बाद भेंट हो रही है और कंज के रहते कभी कोई समस्या हो सकती है क्या जिन्ता की कोई आविश्च्टा ने के बातों में क्या रखा है आओ इसनी लगो हाँ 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 है एट हाँ आट महराज कंस के मुझाओं के पकड़ अजगर की जकड़ से भी अधिक कठोर होती है तुम कंस नहीं हो मित्र बाना चुर्क यह तुम क्या कर रहा है वह ऐसे कपकपाना यह सिद्ध करता है कि तुम कंस कहलाने के योग्य भी नहीं है साथ्या बता कौन है तुम मेरी मोर्चा का कारण था वो वेक्तित्व रक्ट से सनी तलवार जिसके हातों में थी वो वेक्ति कंस नहीं था स्वामी बिल्कुल सही पहचाना आपने यह माराज कंस नहीं है यदि वो कंस नहीं था तो फिर था कौन? यह है रास्ट्रपाल कंस का भाई मेरी सीधे साधे भाईया रास्ट्रपाल इसका तो एक ही अर्थ है स्वामी कंस ने उन्हें भी अपने जैसा बना दिया है मित्रपाल नहीं ब्राता बानसूर मैंने कुछ नहीं किया मुझे एक समा कर दो इन दोनों ने मुझसे बलपूर्वक सब तुछ कर आया है क्या करवाया और कहां है मेरा मित्र कंस वहां कर्दक उजाज करता ऊत्र कर दो करते कर दो कर दो करते करल कि तुझे सच्ची में फल चाहिए ना कहीं औरों की तरह तेरी मैया भी क्या है यह पूच कर वापस तो नहीं भेज देगी ना कि वेर्थी मत कश दो इस बुढ़िया को ना ना फली ये बिना थुड़ी चाने दूंगो सुबे से बात सारा काम करूँ है मैंने अब तो तेवरे भूग भी लग गई है हुआ है हुआ हुआ है कि स्वेयन तो इत्ता सा है कित्ती बडी टोग्री समाले चलो है किसी की सहायता करने के लिए तन और मन के बल से अधिक निश्य में बल होनो चाहिए कि यह तो नन्वावन है ना और तुम नन्जी के लल्ला हो ना हाँ मेरा नाम किष्णा है पर आप मुझे लल्ला और काना बला सकती हैं सब अपने मुझे इसकी नाम से बुलाते हैं तुम मैं भी तुम्हारी अपनी हो इन सबसार में सबी मेरे अपने हैं और मैं सबका ख़बी ख़बी चेट कैसी बाते कर देतो है जितना सुना था तेरे बारे में तु उससे भी अधिक अच्छा है लल्ला सची तब इस प्यारे से लल्ला को फल तो दो कबसे खड़ा हूँ बहुत भूख लगी है मुझे हाँ हाँ बताओ कौन सा फल खानू है केला, आम या अमरूत आम दिखने में मीठे लग रहे हैं अमरूत बहुत भुशीले और केले मेरे जासे पीले वस्त्रपैन के बहुत अच्छे लग रहे हैं तो फिर कौन सा लूँ? मुझे तो सारी के सारी चाहिए लगतो है मुझे जानों चाहिए, मोलभाव कराने देख तो लो, आपका काना कर क्या रो है? पता चल जाएगो जे कितना सायानों है? सायाना तो बहुत है काना सोयम देख ले लो हाँ, पका मुझे तो सारे फली अच्छे लग रहे है तो सारे ही ले लो पर ही तो बताओ के इसका मुल्य क्या दोगे? मुल्य ही क्या होता है? जब कोई वस्तु लेनी होती है न? तो उसके बदले में कुछ देना होता है लला उसको मुल्य कहते है पर जब मुझे मया फल लेती है तो मुझे कोई मल्या नहीं लेती है और गोपियां भी तो कोई लड्डू और मिठाया देती रहती है पर उन्होंने कभी भी मुल्य ने मागा मैं भी कैसी हूँ? एक नन्ने से बच्चे से मुल्य पांग रही हूँ जी तु करना है सब कुछ नौचावर कर दू इस पर यह फलो की टोकरी क्या है? एक बात तु गांट बान ले कि कोई भी कभी भी तेरे द्वारे से निरास न लोटे तभी तु अच्छे बालक के साथ साथ अच्छा राजकुणार कहलाएगो आप दाशना हो ना पके लिए अभी मुल्य लेकर आठा हूँ माहिया, बारेक फल वाली महिया आई है मुझे उनसे फल लेना है, मैं उन्हें क्या मुल्य दू? इस संसार में कोई भी बस्तू लेनी हों को उच्छत मुल्य चुकाना का पत्तो है जे पात तो इसे सिखाना ही हो को लल्ला कुछ पानो है तो कुछ देना भी पड़ेगो मुल्य ऐसा होनों चाहिए कि विक्रेता को कम ना लगे और स्वैम देने वाले को अधिक ना लगे मैया आपी बता दो ना मेरा लल्ला इत्ता बड़ा हो गव है मैं क्या बताओ जेने ने स्वैम लेले यह मेरा राहिए हमदान मेरा लाए यह लग बताओ मेरा लाए मेरा झाल झाल